Hello guys, this is Pradeep Bhagat. Welcome to my YouTube channel pk7p.
नमस्कार, आज के इस video में हम लोग बात करने वाले हैं NCERT Hindi Class 10 का चैप्टर 8 यानी क्षितिज भाग 2 का यानी कोर्स ए का चैप्टर 8 कन्यादान कविता का Question Answer को हम लोग इस video के माध्यम से जानेंगे, जिनके कवि है ऋतुराज जी। अगर आप लोग इस चैप्टर का समरी यानी सारांश वाला video नहीं देखे तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर जरूर देख लीजिए। तो प्लीज़ गाइस video को कंप्लीट वॉच कीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देता हूँ और एक एक वर्ड का मीनिंग को तोड़ तोड़ कर समझाता हूँ। और हाँ गाइस, अगर आप लोग Class 10 का सभी चैप्टर्स का video लाइन वाइज देखना चाहते हैं तो उसका प्लेलिस्ट का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर जरूर देख लें।
और हाँ गाइस, आगे बढ़ने से पहले ज़रा इस video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस का भी लुत्फ़ उठाते रहें।
देखिए पहला क्वेश्चन है, आपके विचार से माँ ने ऐसा क्यों कहा कि लड़की होना पर लड़की जैसा दिखाई मत देना? उत्तर होगा देखिए, कन्यादान कविता नारी जागृति से संबंधित है। इन पंक्तियों में लड़की की कोमलता तथा कमजोरी को स्पष्ट किया गया है। मैं स्वयं नारी होने के कारण समाज द्वारा निर्धारित सीमाओं और कथित आदर्शों के बंधनों को, बंधनों के दुख को झेल चुकी थी। उन्हीं अनुभवों के आधार पर वह अपनी बेटी को अपनी कमजोरी को प्रकट करने से सावधान करती है, क्योंकि कमजोर लड़कियों को, लड़कियों का समाज में शोषण किया जाता है। इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि लड़की होना पर लड़की जैसा दिखाई मत देना। अगला क्वेश्चन है देखिए, आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। इन पंक्तियों में समाज में स्त्री की किस स्थिति की ओर संकेत किया है? यानी इस पंक्ति समाज के किन दशाओं की ओर संकेत किया, यानी स्त्री की क्या दशा है समाज में। उत्तर होगा देखिए, इन पंक्तियों में समाज द्वारा नारियों पर किए गए अत्याचार की ओर संकेत किया है, यानी समाज के द्वारा क्या-क्या अत्याचार किए गए हैं नारियों के ऊपर। वह ससुराल में घर गृहस्थी का काम संभालती है, सबके लिए रोटियां पकाती है, फिर भी उसे अत्याचार सहना पड़ता है, उसे दहेज की अग्नि में जला दिया जाता है। यानी आप लोग कहीं न्यूज़ में देखे होंगे या सुने होंगे कि दहेज के लिए बहू को जला दिया गया, तो उसी पर निर्धारित ये क्वेश्चन कहा गया है कि आग रोटियां सेकने के लिए होती है, जलने के लिए नहीं। आग रोटियां सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। माँ ने बेटी को सचेत करना क्यों जरूरी समझा? यानी इस लाइनिंग के थ्रू माँ ने बेटी को क्यों सचेत करना जरूरी समझा, क्यों सावधान करना जरूरी समझा। अगर वह सावधान नहीं करती तो क्या होता, शायद उसका बेटी इस दुनिया में नहीं रहती। इसलिए माँ ने सोचा कि ऐसा घटना आजकल घट रहा है तो मैं अपनी बेटी को सावधान कर दूँ कि इस तरह के वजहों से बच के रहना। उत्तर होगा देखिए, बेटी अभी सयानी नहीं थी, मतलब उतने चालाक नहीं थी, उसकी उम्र भी कम थी, वह समाज में व्याप्त बुराइयों से अनजान थी। माँ यह नहीं चाहती थी कि उसकी माँ यह नहीं चाहती थी कि उसके साथ जो अन्याय हुए हैं वे सब उसकी बेटी को भी सहने पड़े। घर गृहस्थी के नाम पर बहुओं को वस्त्र और गहनों से प्रलोभित किया जाता है और अपने प्रलोभन के कारण वह उससे निकलने का प्रयत्न भी नहीं करती है। इसलिए माँ ने बेटी को सचेत करना जरूरी समझा है। अगला क्वेश्चन है, देखिए, पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों की और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। इन पंक्तियों को पढ़कर लड़की की जो छवि आपके सामने उभर कर आ रही है उसे शब्दबद्ध कीजिए। यानी इस लाइनिंग को पढ़कर आपके अंदर जो लड़कियों की छवि उभर कर आ रही है, क्या किस तरह की लड़की हो सकती थी, वो कैसे थी, उसी को आपको डिटेल्स में यहाँ पे लिखना है। चलिए देखते हैं। उत्तर है, कविता की इन पंक्तियों से लड़की की कुछ विशेषताओं पर प्रकाश पड़ता है, वह निम्नलिखित है। पहला है, वह अभी पढ़ने वाली छात्रा ही है, उसकी उम्र कम है, उसके जीवन में केवल सुख है, दुख नहीं है। यानी वह अभी तक सिर्फ सुख को देखी है, दुख को नहीं देखी है। दूसरा है, वह अपने भावी जीवन की कल्पनाओं में खोई हुई है, जीवन की सच्चाइयों से अनजान है कि घर गृहस्थी के नाम पर बहुओं पर बंधन डाले जाते हैं और उन पर कई अत्याचार किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए, माँ को अपनी बेटी अंतिम पूंजी क्यों लग रही थी? उत्तर होगा, देखिए, माँ और बेटी का संबंध मित्रतापूर्ण होता है। माँ बेटी के सर्वाधिक निकट रहने वाली और उसके सुख दुख की स्वाधीन होती है। कन्यादान करते समय इस गहरे लगाव को वह महसूस कर रही है कि उसके जाने के बाद वह बिल्कुल खाली हो जाएगी। यानी माँ को ऐसा लग रहा है कि उसका जो अपना पूंजी है, उसका जो साथी है, वह चली जा रही है, उसे अब कम कौन संभालेगा, उसे अब कौन देखेगा। वह बचपन से अपनी पुत्री को संभाल कर उसका पालन पोषण कर एक संचित पूंजी की तरह करती है। जब इस पूंजी अर्थात बेटी का कन्यादान करेगी तो उसके पास कुछ नहीं बचेगा। इसीलिए माँ को अपनी बेटी अंतिम पूंजी लगती है। इसीलिए आप लोग देखे होंगे कि कन्यादान के समय माँ के आंखों में आंसू आ जाते हैं। यानी आप लोग देखे होंगे कि बेटी के शादी के वक्त उसकी माँ रोने लगती है। यानी बेटी नहीं रोती है लेकिन उसका माँ ज़रूर रोती है। तो ये सारा जो तकलीफ़, ये सारा जो लगाव होता है, आप लोग खुद ही देखे होंगे। आप लोग जब अगर नहीं देखे होंगे तो कोई शादी में आप लोग देखिएगा तो आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, देखिए, माँ ने बेटी को क्या-क्या सीख दी, यानी क्या-क्या सिखाया। उत्तर होगा, देखिए, माँ ने बेटी को विदा करते समय निम्नलिखित सीख दी। पहला है, माँ ने बेटी को उसकी सुंदरता पर गर्व न करने की सीख दी, यानी तुम सुंदर हो, इस पे कभी घमंड मत करना, इस पे कभी गर्व मत करना। दूसरा है, माँ ने अपनी बेटी को दुख से पीड़ित होकर आत्महत्या न करने की सीख दी। आजकल देखे होंगे आप लोग कि बेट मतलब बहू को ऐसा सताया जाता है, ऐसा टॉर्चर किया जाता है कि वो आत्महत्या कर लेती है। तो माँ बोलती है कि कभी भी चाहे कितना भी तकलीफ हो जाए, कितना भी कष्ट हो आ जाए जीवन में, कितना भी मुश्किल उठाना पड़े, कभी भी आत्महत्या करने की बात मत सोचना। अगला क्वेश्चन है, अगला है देखिए, माँ ने बेटी को धन संपत्ति के आकर्षण से दूर रहने की सलाह दी, यानी कोई भी प्रलोभन दे, कोई भी किसी प्रकार का धन दे, उसके पीछे मत जाना।
और चौथा है देखिए, नारी सरलता, भोलेपन और सौंदर्य के कारण बंधनों में बंधे न बंधे तो वह शक्तिशाली बन सकती है। अगला क्वेश्चन है देखिए, रचना और अभिव्यक्ति। पहला है देखिए इसमें, आपकी दृष्टि में कन्या के साथ दान की बात करना कहाँ तक उचित है, यानी आपके दृष्टि में क्या लगता है कि कन्या को दान देना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो बात किया गया कि कन्या का साथ दान जो शब्द है वो कहाँ तक सही है, आपको इसको समझाना है यानी व्याख्या करना है। उत्तर है देखिए, कन्या माता पिता के लिए कोई बेजान वस्तु नहीं है। जिस तरह से हम लोग किसी वस्तु को, कोई पंडित को रुपया पैसा या कुछ भी कपड़ा दान में देते हैं, लेकिन कन्या का दान करना क्या सही बात है? उसी को यहाँ पे बोलना है। बल्कि उसका संबंध उसकी भावनाओं से है। दान वस्तुओं का होता है, बेटियों के अंदर भी भावनाएं होती है, उनका अपना एक अलग अस्तित्व होता है। विवाह के पश्चात उसका संबंध नए लोगों से जुड़ता है, परंतु पुराने रिश्तों को छोड़ देना दुखदायक होता है। यानी अपने माता पिता को भूलकर दूसरे के माता पिता माता कहना और दूसरे को पिता कहना उनके लिए बहुत ही कष्टदायक और दुखदायक होता है। कन्या का दान कर उसे त्याग देना उचित नहीं है, अतः विवाह उसी से करवाए जो आपकी पुत्री के योग्य हो और दुख को आपका ऋणी समझे कि आपने अपने जिगर के टुकड़े को उन्हें दिया है। यानी वही उन्हीं से विवाह करना चाहिए जो आपके लड़की को समझे, यानी आपके दुख को समझे। अगर आप लोग ऋतुराज कविता का सारांश यानी भावार्थ को समझना चाहते हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाकर जरूर देख ले। यदि आप लोग Class 10 का सभी चैप्टर्स का वीडियो लाइन वाइज देखना चाहते हैं तो उसका प्लेलिस्ट का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाकर देख ले।
आई होप गाइस आप लोगों को यह वीडियो हेल्पफुल लगी। फिर भी आपको कोई डाउट्स है तो आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम या ट्विटर पे फॉलो करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। मैं pradeep bhagat मिलता हूं आपसे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।